Major Pawan Gautam, engineers corps, चवालीसवीं बटालियन, द Rashtriya Rifles. 31 मार्च 2018 को आतंकवादियों के उपस्थित होने की सूचना प्राप्त होते ही मेजर पवन गौतम ने उच्च कोटि की रणनीतिक कुशाग्रता का प्रदर्शन करते हुए विवेकपूर्ण रूप से योजना तैयार की और चुपके से शीघ्रतापूर्ण सुरक्षित घेराबंदी को अंजाम दे दिया। वे अपने साथी राइफलमैन के साथ लक्षित मकान की ओर आगे बढ़े, परंतु अचानक ही उस मकान की ओर से उन पर भारी आतंकी गोलीबारी हुई। घेराबंदी को तोड़ने के लिए दो आतंकवादियों ने अंधाधुंध गोलीबारी करते हुए मकान से बाहर निकलकर उनके ऊपर ग्रेनेड दाग दिए, जिससे उनका साथी राइफलमैन घायल हो गया। भीषण गोलीबारी के बीच मेजर पवन गौतम ने अदम्य साहस का परिचय देते हुए जवाबी कार्रवाई की और एक आतंकवादी को निष्प्रभावी कर दिया तथा अपने घायल साथी को सुरक्षित बचा लिया। दूसरा आतंकवादी मोर्चा संभालकर अधिकारी की ओर बड़ी मात्रा में गोलीबारी करने लगा तथा उनके ऊपर ग्रेनेड दाग दिए। उसी समय मकान के अंदर मौजूद अन्य आतंकवादियों ने भी अधिकारी और उनके दल पर गोलीबारी प्रारंभ कर दी। अपनी निजी सुरक्षा की बिल्कुल भी परवाह न करते हुए मेजर पवन गौतम ने अंधाधुंध गोलीबारी के बीच अटूट साहस का प्रदर्शन करते हुए गुप्त स्थान पर छिपे हुए आतंकवादी की ओर रेंगते हुए आगे बढ़े और बिल्कुल निकट से उसे मार गिराया तथा अन्य आतंकवादियों को घायल करने में सफल हुए। इसके अलावा इस ऑपरेशन के दौरान पांच और आतंकवादी धराशायी किए गए। मेजर पवन कुमार गौतम ने असाधारण नेतृत्व, अदम्य साहस और कर्तव्य से ऊपर उठकर शौर्य का प्रदर्शन किया, जिसके परिणाम स्वरूप कुल सात कट्टर आतंकवादियों को मार गिराने में सफलता मिली। मेजर पवन गौतम।